नमस्कार शिक्षार्थियों, एक बार पुनः आपका Yoga Teachers Training Programme में स्वागत है। आप इससे पहले जो यौगिक संस्कृति का पहला पार्ट है वो आप पढ़ चुके हैं। आपने पुरुषार्थ के विषय में जानकारी प्राप्त की। पुरुषार्थ जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण है और पुरुषार्थ के साथ ही आपने मनुष्य के जीवन को किस प्रकार चार आश्रमों में विभाजित किया गया है, जिसमें कि सौ वर्ष की आयु को मान करके पच्चीस पच्चीस वर्ष के चार आश्रम इसमें रखे गए, वो आप ठीक से जान चुके हैं। इसके साथ ही आप बहुत ही इम्पोर्टेंट जो आपके जानने के लिए हैं षट संपत्ति, उसके विषय में भी आपने जानकारी प्राप्त की। और साधन चतुष्टकाय, साधन चतुष्टय ये भी आप, जिसमें कि एक हमारा बचा हुआ है जिस पे अभी हम चर्चा करेंगे। आ, साथ ही हम आपको और भी कुछ चीज़ें इसकी यूनिट के अंतर्गत जो हैं उनको भी बताएंगे। हम सबसे पहले जो साधन चतुष्टय में जो अंतिम चतुष्टय है मुमुक्षुत्व, उसके बारे में चर्चा करते हैं। मुमुक्षुत्व है क्या, सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं। देखिए, ये सभी जानते हैं कि संसार में जब आए हैं तो निश्चित रूप से बहुत सारी इच्छाएं हैं, बहुत सारे भोग विलास के साधन जुटाने के लिए हम प्रयास करते हैं। हम सब सुखमय आनंदमय रहना चाहते हैं। जैसे जैसे हमें सारी चीज़ें प्राप्त होती जाती हैं, हम एक के बाद एक कामना के साथ आगे बढ़ते जाते हैं। आज अभी मेरे पास एक घर हो गया, अभी लगा कि छोटा घर है, बड़ा घर चाहते हैं, बड़ा घर हो गया और बहुत बड़ा घर चाहते हैं। एक छोटी गाड़ी है, आप बड़ी गाड़ी चाहते हैं। एक नौकरी है तो प्रमोशन चाहते हैं, बिजनेस है तो बड़ा बिजनेस चाहते हैं। तो कामनाएं हर समय लगी रहती हैं और इन कामनाओं से ही, वैसे भी गौतम बुद्ध ने एक अपने शिष्य को बताया था, शिष्य ने पूछा था कि आ, हमारे जीवन का दुख का सबसे बड़ा कारण क्या है? तो बुद्ध जी ने बताया था कि इच्छा करना ही दुख का सबसे बड़ा कारण है। आप इच्छा करेंगे, इच्छा आपकी पूरी नहीं होगी, और जब इच्छा पूरी नहीं होगी तो निश्चित रूप से दुख होगा।
तो संसार दुखमय है, ऐसा सभी पुरुषों ने माना है। आध्यात्मिक दुख, आदि भौतिक दुख, आधिदैविक दुख, ये तीन जो दुख हैं इनको त्रिताप कहा गया है। ये तीनों दुखों से जो समस्त प्राणी हैं संसार में, वो त्रस्त और संतप्त रहते हैं। अतः इस दुखमय संसार से दूर जाना, मोक्ष रूप अमृत को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा मुमुक्षुत्व कहलाती है। यानी बहुत ही सुंदर सी परिभाषा मुमुक्षुत्व की है। दुखमय संसार से तरकर मोक्ष रूप अमृत की प्राप्ति करने की तीव्र इच्छा को मुमुक्षुत्व कहते हैं। और ये प्राप्त करने के लिए, मोक्ष प्राप्त करने के लिए हमारे ऋषि मुनि सारा जीवन जीने के पश्चात धर्म के माध्यम से, कर्म के माध्यम से और अंतिम जो उनका लक्ष्य रहा मोक्ष प्राप्त करने के लिए, वो परमात्मा में योग के माध्यम से समाधि में चले जाना और परमात्मा के दर्शन प्राप्त करना, परमात्मा से सीधा वार्ता करना और इस तरह की इच्छा रखते हुए कि अब वापस संसार में आने की आवश्यकता ही नहीं है, उसी में लीन हो जाना, परमात्मा में ही लीन होना, ये सबसे बड़ा महत्वपूर्ण जीवन का लक्ष्य है। हम गुरुकुल में जाते हैं, गुरुकुल के माध्यम से जब पढ़ते हैं तो वहाँ की संस्कृति के अनुसार हम देखेंगे कि अलग-अलग तरीके से हर गुरुकुल की अपनी मान्यताएँ और एक अपना पढ़ाने का उनका कल्याणमय ढंग रहा, लेकिन सारी समानताएँ वहाँ मिलती हैं कि किस तरह से उनको उस आश्रम में रह कर के गुरुजी से उसका ज्ञान प्राप्त हुआ। भारतीय संस्कृति की यदि हम बात करें तो सबसे पहले हम भारतीय संस्कृति, जो कि सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण संस्कृति मानी जाती है, जिसके मूल्य बहुत बड़े मूल्य हैं, जिसके लिए विश्व में विख्यात है, उस संस्कृति को हम समझने का प्रयास करते हैं। भारतीय संस्कृति जीवन मूल्यों का पोषण, संरक्षण और उसके प्रचार प्रसार करने वाली संस्कृति के रूप में विश्वविख्यात है।
प्राचीन काल में गुरुओं ने विद्यार्थियों में प्रेम, करुणा, दया का संचार तो किया ही, प्राणी मात्र के कल्याण की कामना भी की। पहले ऐसा नहीं था। प्राचीन काल में जो गुरु होते थे वो अपने विद्यार्थियों को एक एक चीज़ सिखाते थे। प्रेम करना क्यों आवश्यक है, करुणा होना बहुत ज़रूरी है, दया सभी जीवों पर की जानी चाहिए। ये सारी चीज़ें वे अपनी उन चीज़ों से भी, यानी जो शिक्षा दे रहे हैं उसके साथ ही जो विद्या दे रहे हैं उसके साथ ही इन चीज़ों का भी उसके अंदर जो समावेश था वो किया जाता था, ताकि प्राणी मात्र की हर प्राणी का कल्याण हो सके। वसुधैव कुटुंबकम की भावना यही तो है, यही पोषित हुई, यही पल्लवित हुई। भारत में आध्यात्मिक विकास के साथ साथ चारित्रिक विकास पर भी बहुत बड़ा बल दिया गया है और ये इस संस्कृति में मिलता है। प्राचीन भारत में मनुष्यों में नैतिकता का विकास हो, दूसरों के प्रति प्रेम, सहानुभूति, दया, करुणा एवं सहयोग की भावना हो, ऐसी मान्यता प्रचलित रही है। मनुस्मृति में धर्म के दस लक्षण कहे गए हैं जो हर व्यक्ति को पालनीय है। यही सिखाया जाता है। धृति, क्षमा, दमोस्तेयम, शौच मिंद्रिय निग्रह, धीर विद्या, सत्या क्रोधो, दसकम धर्म लक्षणम। ये दस लक्षण हैं जो धर्म के हैं और सभी को पालन करने के योग्य हैं। इनका पालन करते हुए व्यक्ति धर्ममय हो सकता है। व्यक्तिगत, पारिवारिक, सामाजिक एवं आध्यात्मिक मूल्यों से ओतप्रोत हमारी भारतीय संस्कृति है। जीवन मूल्यों के अवमूल्यन के इस दौर में मूल्यों की स्थापना के लिए और समस्या के समाधान के लिए हमें एक बार फिर से इन जीवन मूल्यों को स्थापित करने की आवश्यकता है। देखिए, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कारण रहा। ये हमारी भारतीय संस्कृति में सब के सब हमें देखने को मिलते हैं। विभिन्न दर्शनों में इनका दर्शन हमें प्राप्त होता है। इनसे हमें जीवन में एक सीख मिलती है, जीवन जीने का एक दिशा मिलती है और हम आगे बढ़ते हैं। लेकिन कहीं ना कहीं वो पहले से होता रहा है, प्राचीन काल से ही कभी किसी चीज़ की मात्रा बढ़ गई, किसी की कम हो गई। योग भी इसी तरह से रहा, बीच बीच में लुप्त हो गया, फिर प्रकट हो गया। तो ये समाज के ऊपर बहुत कुछ डिपेंड करता है। आज योग से सभी ओतप्रोत हैं, योग को लेकर के सभी अपने स्वास्थ्य को ध्यान रखने के लिए, ये भले ही स्वास्थ्य के उद्देश्य से ही सही, लेकिन योग में होने का प्रयास कर रहे हैं, योग की ओर अग्रसर हो रहे हैं। तो यही संस्कृति का भी है कि कोई ना कोई कारण रहा जिससे बीच में संस्कृति थोड़ी बाधित हुई। और यदि हम सब योग की ओर अग्रसर होते हैं तो निश्चित रूप से जो हमारी संस्कृति हमें सिखाती है, एक महापुरुष तैयार करने वाली ये संस्कृति है जो इस देश में अनेक महापुरुषों को तैयार करके जिसने बहुत बड़ा काम किया है। हमें जानना आवश्यक है कि करणीय क्या है और अकरणीय क्या है। उपनिषदों में जो हमारे उपनिषद हैं उनमें इसका प्रतिपालन करने के लिए कि जीवन में हमें किस तरह से क्या करना चाहिए, सदाचरण के रूप में उसका वर्णन भी किया गया है। यदि छांदोग्य उपनिषद में हम बात करें तो वहाँ पर चोरी, मद्यपान, गुरु निंदक और ब्रह्मज्ञानी को मारने वाला और इससे संबंध रखने वाला पतन को प्राप्त होता है, ऐसा आता है। तो जब ऐसी चीज़ें आती हैं और हम ये देखते हैं कि ये कितना बड़ा पाप है, तो निश्चित रूप से हमारी मनोदशा, हमारा मन, हमारा भाव बदलता है और हम ऐसी चीज़ों से बचने का प्रयास करते हैं। सद्गुण हमारे अंदर उत्पन्न होते हैं। ऐसे कर्म करने चाहिए जिससे मानव जीवन का कल्याण हो। और तैत्तिरीयोपनिषद में बहुत ही सुंदर आता है कि दीक्षांत समारोह जब होता था गुरुकुल में, गुरु अपने शिष्यों को जब विद्या देने के पश्चात भेजते थे घर के लिए और कहते थे कि अब आप जाकर के गृहस्थ आश्रम के योग्य आप हो गए हैं, आपका जो ये स्टार्टिंग का जो फर्स्ट फेज है वो बहुत ही बढ़िया ठीक से निकल गया, आप मेच्योर्ड हो चुके हैं। तो ऐसी स्थिति में निश्चित रूप से ब्रह्मचर्य आश्रम का पालन पूरा करने के बाद आप अब अपने गृहस्थाश्रम को चलाने में समर्थ होंगे। तो ऐसे समारोह में जो आचार्य होते थे अपने शिष्यों को एक शपथ दिलाते थे। और शपथ क्या होती थी? उनको बोला जाता था कि आप शपथ लें कि आप सत्य और धर्म का पालन करेंगे।
स्वाध्याय में प्रमाद नहीं करेंगे, माता-पिता अतिथिजनों का आदर सत्कार करेंगे, दान करेंगे, समाज का कल्याण करेंगे और जो सद्गुण हैं उनको धारण करेंगे, जो अवगुण हैं उनको कभी भी धारण नहीं करेंगे। तो ये तैत्तिरीयोपनिषद में बड़ा स्पष्ट आता है। हमारे दर्शनों में, हमारे बहुत सारे ग्रंथों में इस तरह की चीज़ें मिलती हैं जो हमें जीवन जीने के लिए एक दिशा देती हैं, ऐसा मार्ग दिखाती हैं जो कि महापुरुष बनने का काम हो जाता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही अष्टांग योग की भी बात करें तो अष्टांग योग में भी जैसा कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं और आप अपनी यूनिट दो के माध्यम से आप अष्टांग योग पढ़ चुके हैं, जिसमें प्रथम अंग यम है और पांच यम आपको बताए। अहिंसा सत्यास्तेय ब्रह्मचर्य परग्रहम यमः। अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, ये पांच जो हैं वो यम हैं। इन पांचों का पालन किया जाए, अहिंसा अर्थात हिंसा ना करना, मन, वचन, कर्म, किसी भी तरह से किसी भी जीव को कष्ट ना पहुंचाना अहिंसा कहलाती है। सत्य, शास्त्रों में कहा गया है सत्यम ब्रूयात प्रिय ब्रूयात न सत्यम प्रिय, यानी सदा सत्य बोलें, प्रिय बोलें, ऐसा वचन ना बोलें जो सुनने में अप्रिय हो। अतः सत्य को मधुर भाषा में बोलें। अस्तेय, अस्तेय का अर्थ है चोरी ना करना, यानी किसी भी चीज़ को किसी के बिना पूछे, बिना अनुमति के ना लेना, ये अस्तेय। ब्रह्मचर्य यानी कामेंद्रियों को बस में रखते हुए ब्रह्मचर्य कहलाता है। अपरिग्रह किसी भी संपत्ति को, धन को आसक्ति पूर्वक स्वार्थवश संचय न करना, इकट्ठा न करना, ये कहलाता है अपरिग्रह। तो इस तरह से पांच यम हैं और इन सब का यदि हम पालन करते हैं तो एक स्वतः ही जीवन में एक अलग ही सुख की अनुभूति होती है और एक सिद्धांतवादी, एक उत्कृष्ट व्यक्तित्व वाले मानव के रूप में आप सामने आते हैं। इसके साथ ही जो अष्टांग योग का द्वितीय जो अंग है नियम, वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। नियम के अंतर्गत क्या आता है? नियम में व्यक्तिगत हमारा पालन करने वाले ये नियम हैं। शौच, संतोष, तपः, स्वाध्याय, ईश्वर प्रणिधानी नियमा। अर्थात शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और ईश्वर प्राणिधान, ये पाँच नियम हैं। शौच का अर्थ शुद्धता, पवित्रता से है। दो प्रकार से शौच को माना गया है, बाह्य और आंतरिक। यानी बाह्य रूप से शुद्धि, अपने शरीर की शुद्धि करना और आंतरिक रूप से भी मन, विचारों की भी शुद्धि रखना। संतोष, जो कुछ भी प्राप्त हुआ है, जो कुछ हमारे पास है, उसमें ही संतुष्ट रहना, संतुष्टि के भाव महसूस करना, उनको अनुभव करना संतोष कहलाता है। तप, सारे द्वंद्वों को सहन करना तप कहलाता है। किसी प्रकार की समस्या आए उससे घबराना नहीं। स्वाध्याय, मोक्ष शास्त्रों का अध्ययन करना, स्वयं को जानना, स्वयं को जानना स्वाध्याय कहलाता है। नित्य स्वाध्याय करने से विचारों में श्रेष्ठता बनी रहती है। अपने आप को ये जानना, समझना कि हमने क्या किया, कुछ गलत तो नहीं हुआ, क्या सही हुआ, यदि गलत हुआ तो आगे से ना करें, तो ये स्वाध्याय तो है। ईश्वर प्रणिधान, ईश्वर के प्रति शरणागति का भाव, यानी सब कुछ ईश्वर को समर्पित करते हुए जीवन में आगे बढ़ना ईश्वर प्रणिधान कहलाता है। तो आप ये देखेंगे कि यदि यम और नियम का भी पालन केवल हम अपने जीवन में करते हैं तो किस प्रकार से हमारा जो व्यक्तित्व है वो एक महान व्यक्तित्व में परिवर्तित हो जाता है। और सबसे बड़ी चीज़ है जिसके लिए हम आज आ, हम कहते हैं कि हम योग करने जा रहे हैं। योग करने क्यों जा रहे हैं? क्योंकि बहुत टेंशन है, हम परेशान हैं, मन में जो है वो बड़ी उथल-पुथल है, शांत नहीं है और ब्लड प्रेशर है, तमाम बीमारियां होने लगी हैं। वो क्यों हैं? कहीं ना कहीं हम किसी भी स्थिति को लेकर के, कामना को लेकर के हमारा जो मन है वो विचलित हो जाता है, उसे पाना चाहता है। तो यही तो अभी जो बात हम कर रहे हैं यौगिक संस्कृति की, यदि हम अपनी यौगिक संस्कृति के अनुसार चलते हैं, इसका पालन करते हैं, तो निश्चित रूप से हम देखेंगे कि ना हमारी चिंता रहेगी, ना हमारी समस्याएँ रहेंगी। हम कामना नहीं करेंगे। हमारे जीवन में हमें आगे बढ़ने के लिए जो हमारा कर्तव्य है उसको हम बिना किसी आसक्ति के आगे बढ़ेंगे पालन करने के लिए। तो निश्चित रूप से एक मन में सहज और संतुष्टि के भाव हमारे अंदर आएंगे और इस तरह का जब हम पालन करेंगे तो निश्चित रूप से हमारी जो जीवन की उन्नति है वो होती रहेगी और हम बढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। तो यौगिक संस्कृति का ये आपका जो यूनिट है बहुत महत्वपूर्ण यूनिट है। इसके माध्यम से हालांकि ये विशेष इसमें प्रैक्टिकल ख़ास नहीं है, लेकिन इन चीज़ों पर अनुभव करना, इनको अपने अंदर समाहित करना, यही अपने आप में सबसे बड़ा प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल है क्या? व्यवहारिक रूप में इसको पालन करना, इसको मानना, यही तो प्रैक्टिकल है। और इनको व्यवहारिक रूप से हमारे जो पूर्वज रहे, ऋषि मुनियों ने हमारे पूर्वजों को ये जो संस्कृति इस तरह से जो दी और उसका पालन करने के लिए उनको कहा गया, वो पालन करके बहुत ही सुखी, समृद्ध और अपने जीवन में बहुत आनंदित रहे। हमारा योग का उद्देश्य भी यही है कि हम अपनी संस्कृति को बनाए रखें और इस यौगिक संस्कृति का पालन करते हुए सुख, सुंदर और अच्छे जीवन की कल्पना करते हुए आगे बढ़ें। इसी के साथ हम आपको फिर किसी दूसरे यूनिट के अंतर्गत मिलेंगे। इस यूनिट को हमें उम्मीद है कि आपको ये बहुत ही पसंद आई होगी और आपको अच्छी लगी होगी। नमस्कार, जय हिंद।